कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए। जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे और Alts कॉइन के बारे में बात करेंगे जो फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन है। बिटकॉइन की बात करेंगे तो बिटकॉइन का प्राइस करंट टाइम के अंदर 68,000 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। ऐसे यहाँ पर देखेंगे आज के दिन वीकली कैंडल क्लोजिंग होने वाला है, वीकेंड चल रहा है, वीकेंड के अंदर मार्केट में वॉल्यूम कम रहता है, तो भी अच्छी चीज़ ये है कि अभी भी बिटकॉइन का प्राइस 68,000 डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। हम यहाँ पे जब तक 65,000 डॉलर से ऊपर हैं तब तक यहाँ पर हायर हाई पॉसिबिलिटी रहेगी कि मार्केट ऊपर की रेंज ही दिखाएगी। ऑलरेडी हम शॉर्ट टर्म वाले एनालिसिस कर चुके हैं कि भाई शॉर्ट टर्म में मार्केट 74,000 डॉलर 75,000 डॉलर के एरियाज दिखा सकता है। सपोर्ट कहाँ पे, सारी की सारी डिटेल्स हमने क्लियर की है। एक ही बात के ऊपर नज़र आप रख सकते हैं, मार्केट के अंदर 65,000 डॉलर जो कि एक मेगा सपोर्ट एरिया है वो नीचे से ब्रेकडाउन नहीं होना चाहिए। जब तक ये ब्रेकडाउन नहीं होगा तब तक एक ही मकसद रहेगा कि आगे की रैली यहाँ पे कंटिन्यू होने के चांस बन जाएंगे। कि हम Alts कॉइन के लिए बात करेंगे तो Alts कॉइन के लिए हम ज़्यादातर बिटकॉइन का डोमिनेंस देखते हैं। फिलहाल वीकली टाइम फ्रेम के अंदर बिटकॉइन का जो डोमिनेंस है last week red candle closing किया है। फिलहाल यहाँ पे बिटकॉइन का डोमिनेंस 54.31% के ऊपर चल रहा है। यहाँ पर सिंपल मैंने आपको बताया था, सिखाया था कि बिटकॉइन डोमिनेंस और बिटकॉइन के कनेक्शन अल्ट कॉइन के साथ डायरेक्टली है। जब जब बिटकॉइन का प्राइस या तो बढ़ता है या स्टेबल रहता है, वही टाइम पे अगर बिटकॉइन डोमिनेंस गिरता है तो अल्ट में दबा के पैसा आता है। जिस टाइम पे बिटकॉइन का डोमिनेंस बढ़ता है और सामने बिटकॉइन हार्ड डंप होता है, उन टाइम के अंदर रिजल्ट ये आता है तो Alts कॉइन के अंदर भारी गिरावट देखने को मिलता है। अगर समझ में नहीं आया तो दो बार इस वीडियो को आप धीरे धीरे स्किप कर करके चेकआउट कर सकते हैं कि बिटकॉइन डोमिनेंस और bitcoin is equal to alt coin का कनेक्शन क्या है। ठीक है, अब दोस्तों फिलहाल ऐसा हो रहा है, बिटकॉइन का प्राइस फिलहाल स्टेबिलिटी दिखा रहा है, बिटकॉइन का डोमिनेंस गिर रहा है। इस टाइम के अंदर रिजल्ट ये निकलना चाहिए कि Alts धीरे धीरे बढ़ोतरी होने चाहिए। तो हम देख ही रहे हैं Alts धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। अब सवाल यहाँ पर आपके पास ये आएगा कि बड़े वाला बुल रैली एक एक दिन में 200 परसेंट तीन सौ परसेंट कॉइन कब पंप हो सकते हैं। जैसे हमने 2021 के अंदर माहौल देखा था, वैसा माहौल कब हमें देखने को मिल सकता है। तो इसके लिए यहाँ पर हमें हिस्ट्री को दोहराना पड़ेगा। हिस्ट्री की बात करेंगे तो 2016-17 की बात करेंगे। 16-17 के अंदर बिटकॉइन का डोमिनेंस जब 72 परसेंट के आसपास चल रहा था, वहाँ से धीरे धीरे गिरना स्टार्ट हुआ तो Alts बड़े लेवल पे पंप हो रहे थे, क्योंकि बिटकॉइन का डोमिनेंस गिर रहा था और बिटकॉइन बढ़ रहा था, कम्प्लीटली गिर रहा था। बट लेवल कौन सा था? 72 72 परसेंट।
अगेन अठारह उन्नीस की बात करेंगे, अठारह उन्नीस अठारह उन्नीस के अंदर धीरे धीरे करके बिटकॉइन का डोमिनेंस बहत्तर परसेंट के आसपास गया और वहाँ से जब गिरना स्टार्ट हुआ तो ये टाइम के अंदर बुल मार्केट देखने को मिला था Alts के अंदर, बड़े वाला, छोटा मोटा तो बीच में आता है two X three X five X six X, but उससे भी बड़े वाला। लास्ट हम 2021 की बात करेंगे तो अगेन बिटकॉइन का डोमिनेंस जब 72 परसेंट हिट हुआ था, वहाँ से धीरे धीरे गिरा तो एक दिन में 200-300 परसेंट वाली रैली, ये टाइम था, ये गिरता गया, सामने रैली चलती गई। अगेन इस बार का हम टाइमिंग देखेंगे, धीरे धीरे ऊपर जा रहे हैं, अभी 54 परसेंट है, तो मैं टारगेट देख रहा हूँ कि 68 टू 72 परसेंट डोमिनेंस हिट हो और वहाँ से जब वापस घूमे तब बड़े तगड़े वाला रैली का माहौल होने के चांसेस मुझे लगते हैं। सिंपल आप इसे नोट कर सकते हैं। बाकी थोड़ा अल्ट में नज़र मारते हैं कि अभी के दिनों के अंदर अल्ट क्या कर रहे हैं और आगे हम क्या देख सकते हैं। दोस्तों आज की तारीख के अंदर हमने देखा फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कॉइन के अंदर पैसा आना स्टार्ट हुआ है। लाइक यहाँ पे हम पोर्टल की बात करेंगे तो पोर्टल लास्ट 24 घंटों के अंदर 24 से 25 परसेंट प्लस हुआ है, 25 परसेंट चौबीस घंटों के अंदर। पिक्सल की बात करेंगे वो भी 20 से 22 परसेंट पंप हुआ है। डीवाईएम की बात करेंगे 10 से 11 परसेंट पंप हुआ है। ईगो की बात करेंगे 8-9 परसेंट पंप हुआ है। और भी एक्सेट्रा आप चेक कर सकते हैं। Alts कॉइन में अच्छा खासा पैसा आज के दिन आया है, सैटरडे एंड संडे होने के बावजूद भी। तो आखिरी दिन चल रहा है वीकली, तो भी इतना फंड्स आया, तो मैं यहाँ पे उम्मीद कर रहा हूँ कि अगले वीक के अंदर भी ये सभी के सभी Alts 20 से 22 परसेंट तक पंप हो सकते हैं, क्योंकि ये ग्रीन वाला कैंडल आज के दिन मेरे हिसाब से क्लोज होगा 20-22 परसेंट ऊपर की ओर क्लोज होगा, तो नेक्स्ट वीक भी ग्रीन जाने के चांसेस है। पिक्सल वगैरह आगे के वीक के अंदर भी हमें ग्रीन देखने को मिलेगा। काफ़ी टाइम इंतज़ार किया कि भाई फंडामेंटल्स कॉइन कब चलेंगे। मैंने कल के वीडियो के अंदर कवर किया था कि बहुत जल्द चलेंगे, अभी मीम के चक्कर में ज़्यादा ना पड़े। तो देखा ना आपने, धीरे धीरे Alts बढ़ना स्टार्ट हुआ है। आज के दिन most of alt coin minimum 10 percent से लेके मैक्सिमम 30 परसेंट तक पंप हुए हैं और आगे और ये रैली बढ़ सकती है। बाकी आज के लिए इतना ही, कुछ और अपडेट होगा तो मैं बताऊंगा। और एक Crypto मार्केट है, 2-3 बार जांच करने के बाद ही इन्वेस्ट वगैरह करना, डिसीजन लेने से पहले 3 बार जांच करना बहुत बड़ा रिस्की मार्केट है। जितना ये पंप होता है उतना ये डंप भी होता है।